देश बग दुरुव राठी भाई का एक वीडियो आया करे ट्विटर पर बड़े बड़े लोगों ने वीडियो को शेर भी किया फ्लो फ्लो में राठी भाई ने बहुत सारी बाते बोली वीडियो देखकर आपको भी फील होगा देश संकट में है एक बार इनकी बाते सुनते हैं दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरिवाल को बिना मनी ट्रेल और बिना कन्विक्शन के अरेस्ट कर लिया गया पोर्ट में जब किसी ऐलेजेट क्रिमिनल को ले जाते हैं तो जज देखता है कि किस आधार पर अरेस्ट किया गया है क्राइम क्या है उसके बाद ही रिमांड या जुडिशिल कस्टिडी में भेजा जाता है इतने बड़े पॉलिटिशन का केस है बेसिक चेकिंग तो जज ने भी ओविसली की होगी आगे सुनो तीन में से दो इलेक्शन कमिशनर्स को प्रधान मंत्री मोधी की मर्जी के अनुसार अपोइंट किया गया इलेक्शन कमिशनर चूज करने की कमिटी में लीडर ऑफ उपोजिशन भी होते हैं जो इस ताइम कॉंग्रेस के अधीर रंजन चौधरी है सिर्फ PM की मर्दी से को इलेक्शन कमिशनर चूज नहीं किया जाता अब ही हम वीडियो के पहले एक मिनट में हैं आगे भी बहुत सारी फालतू बाते बताई गहीं हैं इस वीडियो में ये वोही लोग हैं जो अब तक ये सोचते हैं कि EVM हैक हो सकते हैं और हर साल मोदी EVM हैक करके ही चुनाव जीते हैं भाई अगर ऐसा था तो दुज़ार चुखदा में जब मोदी जी जीते तब तो कॉंग्रेसी सरकार थी ना तब क्यों नहीं कर ले EVM हैक हैर अब इतनी सारी वीडियो बनाने के बाद और ये सारे फैक्ट सुनने के बाद सभी लोग बोलेंगे मैं अंदभगत हूँ BJP से मैंने पैसा ले लिया है